लेकिन आप बताइए साफ सुथरा बात, आप सपोर्ट करिएगा कि नहीं?
पवन सिंह जी का जहां तक बात है, आपको बता रहे हैं कि मेरी शुभकामनाएं उनके साथ है, तो जरूर जाएंगे, इस पर विचार करेंगे, क्योंकि हम समाज से बने हैं, समाज ने हमें बनाया और समाज के लिए हम अपना गर्दन भी कटा सकते हैं।
हम्म, चलिए सही बात है।
पवन सिंह जी को हम इसीलिए पसंद करते हैं कि वो स्वाभिमानी आदमी है।
हम्म,
उन्होंने कहा था कि चुनाव लड़ेंगे तो लड़ेंगे, और उन्होंने दिखाया भी।
तो लड़ेंगे।
तो सबसे पहली जीत उनकी यहीं पे हो गई।
आ, आज power star Pawan Singh ji tweet करते हैं और ट्विटर पर लिखते हैं, इंस्टाग्राम पर पोस्ट करते हैं, फेसबुक पर पोस्ट करते हैं कि मैं माँ का किया हुआ वादा, जनता से किया हुआ वादा से पीछे नहीं हट सकता हूँ, मैं चुनाव लड़ूंगा, चाहे कोई पार्टी टिकट दे या ना दे, मैं निर्दलीय लड़ूंगा। इस पे क्या कहिएगा?
निर्दलीय में तो मजबूत रहबे न करेंगे। हम तो बोलबे कहते कि खाली भाजपा से मत लड़िएगा, क्योंकि भाजपा के टिकट पर जमानत जब्त होना था।
अच्छा, भाजपा से नहीं लड़िए। लेकिन पवन सिंह जी तो इंतजार कर रहे थे कि शायद भाजपा से टिकट मिली, भाजपा से जाकर मुलाकात किए, फोटो पिक डाले इंस्टाग्राम पे।
ये पवन सिंह जी के लिए अच्छा हुआ कि भाजपा उनको टिकट नहीं दिया, नहीं तो भाजपा डूबती हुई नैया है, और डूबती हुई नैया पे आप सवार होइएगा तो डूबे ना कीजिएगा।
हम्म, अच्छा अच्छा, हाँ,
अब जब निर्दलीय वो आ रहे हैं तो अब वो कंटेस्टेंट के रूप में गिने जाएंगे। अभी जो है, जैसे पवन जी के जब आने की खबर हम भी सुने तो वहां पे अब तक तो लग रहा था कि महागठबंधन सीधे जीत रहा था, लेकिन अब जब पवन जी आए हैं वहां पे तो अब ऐसा लग रहा है कि कांटे का मुकाबला वहां, हाँ होगा, होगा, हाँ होगा, होगा काराकाट में।
हम्म, जीत रहा था, हम्म, टक्कर का मुकाबला है ना, काराकाट में। लेकिन पावर स्टार पवन सिंह जैसे बीजेपी लगातार 2019 में रैलियां कराती है, रोड शो करवाती है और एक आश्वासन देती है कि हम आपको टिकट भी देंगे, और नहीं देती है। मतलब बीजेपी झूठ बोलती है।
बीजेपी झूठी पार्टी आज की थोड़े है, बड़का जुमलेबाज पार्टी बीजेपी, बड़का झूठी पार्टी है बीजेपी,
अच्छा, साबित भी हो गया।
साबित भी हो गया। जो व्यक्ति का 10 सेकंड भी बहुत इंपॉर्टेंट है पवन सिंह जी का, वो आधे घंटे भी अगर किसी को समय देते हैं तो समझिए कि आधे घंटे में वो कम से कम 20-25 लाख रुपए कमा सकते हैं पवन सिंह जी।
हम्म, हाँ, ये तो बात सही है,
दो गाना गा लेंगे, 20 लाख रुपया हो जाएगा, है ना।
सही बात।
तो अब बताइए कि जिस व्यक्ति ने जिस पार्टी के लिए 82 रैली किया, 82 से अधिक रैली किया, 20 से ज्यादा रोड शो किया, और उस पार्टी के द्वारा ये वो टिकट नहीं दिया गया, बताइए ये धोखा नहीं तो और क्या हो सकता है?
हम्म, बहुत बड़ा।
धोखा है ना। तो फिर पवन सिंह जी को हम इसीलिए पसंद करते हैं कि वो स्वाभिमानी आदमी है।
हम्म,
उन्होंने कहा था कि चुनाव लड़ेंगे तो लड़ेंगे, और उन्होंने दिखाया भी।
तो लड़ेंगे।
तो सबसे पहली जीत उनकी यहीं पे हो गई, सबसे पहली जीत उनकी यहीं पे हो गई कि नरेंद्र जुआन के पक्के हैं नरेंद्र मोदी जी और अमित शाह जैसे व्यक्ति को भी जो अपने आप को चाणक्य बोलते हैं उनको भी
हम्म, जुबान के पक्के हैं। हम्म, उनसे भी टकराने के लिए तैयार है।
टकराने की क्षमता दिखाया इन्होंने, हिम्मत दिखाया।
हम्म।
और ये होता है बिहार की मिट्टी की ताकत, है ना, ये बिहारी ताकत इसको बोलते हैं, जो पवन सिंह दिखाए।
हम्म, सही बात।
हमको अच्छा लगा, मेरी शुभकामनाएं उनके साथ हैं। चुनाव लड़े, बढ़िया रणनीति तैयार करके चुनाव लड़े और बहुत जो मैच्योर लोग हैं, यूथ को भी साथ में रखें, जो किसान हैं, जो महिलाएं हैं, जो मजदूर हैं, सभी जाति सभी धर्म के लोगों को वो अपने साथ रखें और चुनाव लड़ें, बढ़िया फाइट देंगे वो, बढ़िया फाइट देंगे।
अच्छा। वहाँ से उपेंद्र कुशवाहा जी का नाम आ रहा है, बहुत बड़ा चेहरा है, आ, लोग उनको भी सपोर्ट करेंगे, आ, क्या इसे देखते हैं?
अब छोटा चेहरा, अब छोटा चेहरा हो गया, वो डम्मी कैंडिडेट हो गए।
अच्छा।
अब मैं आपको जहाँ तक मेरी राजनीतिक जो समझ है, मैं आपको बता रहा हूँ कि अब यहाँ पे काराकाट में दो चेहरा, एक महागठबंधन का चेहरा और दूसरा पवन सिंह जी का चेहरा, बस यही दोनों चेहरे में, यही दोनों में टक्कर होगा।
हम्म। दोनों में टक्कर ही रहेगी।
अब जोन जीत जाए वो तो मान लीजिए वहाँ के जो सम्मानित मतदाता हैं, लोकतंत्र के मालिक हैं, उन उनका झुकाव किनके तरफ होता है, लेकिन अब मेन यही दोनों हैं। और मैं आपको बताता हूँ, मुकाबला बहुत कांटे का होगा, बहुत कांटे का मुकाबला होगा। आप किसी भी पल ये नहीं कह सकते कि वो जीत रहे हैं या वो जीत रहे हैं, क्योंकि Pawan Singh ji as an artist हर लोगों के दिल में, हर जाति के लोगों के दिल में, हर धर्म के लोगों के दिल में जगह बनाई है।
अच्छा। बच्चा बच्चा उनको जानता है, बच्चा बच्चा उनका गाना सुनता है।
बच्चा बच्चा उनको जानता है। और उसके साथ साथ जहाँ तक मैं जानता हूँ, पवन जी को मैं जानता हूँ, चूँकि मैं भी एक कलाकार हूँ जैसे, और मैंने पवन जी के जितने करीब मैंने रहा है कुछ ही दिनों या आज भी जब भी बात होती है तो एक बिल्कुल अपनापन जैसी बात होती है।
हम्म।
तो मैं जहाँ तक उनको जानता हूँ, वो बहुत समाज सेवा की है, बहुत ही समाज सेवा की है। ये अलग बात है कि उन्होंने कभी दिखाया नहीं।
लेकिन आज तक तो पवन सिंह जी दिखाए नहीं कि हमने यहाँ पे ये चीज़ डोनेट किया या दिया, किसी को कुछ मदद किया, तो वहाँ पे लोगों पूछेगा कि आप किए क्या हैं, आप दिखाए नहीं हैं,
हाँ बिल्कुल, बिल्कुल पूछेंगे लोग, लोग बिल्कुल पूछेंगे, लोग बिल्कुल ही पूछेंगे। क्यों नहीं पूछेंगे लोग? क्योंकि आपने तो दिखाया नहीं।
दिखाया नहीं है, लोग तो जान नहीं रहे हैं।
हाँ, ये मैं जानता हूँ, या जो जो उनके इर्द गिर्द जो लोग,
सिर्फ आपको और हमको जानने से नहीं होती, ये राजनीति है।
वही हम कह रहे हैं कि इस चीज के लिए आपको जनता के पास जा करके, जो लोग जो लोकतंत्र के मालिक हैं उनके पास जा करके आपको दिखाना पड़ेगा, उनको भरोसा जताना पड़ेगा, भरोसे दिखाना पड़ेगा ना आपको।
अब दिखाना पड़ेगा, अब तो दिखाना पड़ेगा। हम्म।
तो और पवन सिंह का बिहार से चुनाव लड़ना ये बिहार के लिए बहुत बड़ी बात है और मेरी शुभकामनाएं उनके साथ हैं।
वहाँ से तो अच्छे ना है बंगाल के पानी से,
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। बिहार का आदमी बिहार से लड़ रहे हैं, बहुत अच्छी चीज़ है।
बंगाल का पानी उसे कोई को सूट नहीं करता है।
नहीं, ये हम नहीं कह सकते, हो सकता है कल हम हमको ही टिकट मिल जाए बंगाल से, ये हम कैसे कहेंगे, फिर आप हमको फंसा दीजिएगा।
अच्छा।
नहीं, पूरा देश हमारा, हमारा पूरा देश जो है वो सोने की चिड़िया है।
हाँ।
हमें पूरे देश पे गर्व है, चाहे वो उत्तर की मिट्टी हो, दक्षिण की मिट्टी हो, पूरब की मिट्टी हो, पश्चिम की मिट्टी हो, कहीं की भी मिट्टी हो।
हम इस बात को लेकर के बहुत ज़्यादा खुश हैं कि हाँ वो बिहार से, चूँकि कहीं ना कहीं उन्होंने बिहार के लोगों को बहुत इंटरटेन किया, जो भोजपुरी के जो लोग हैं उनको बहुत इंटरटेन किया।
हम्म। हम्म।
तो हम चाहते थे कि पवन जी बिहार से चुनाव लड़ें और उन्होंने लड़ने का फैसला किया। ये उनकी पहली जीत है। अब उनको मेहनत करना है धरातल पे, और जो खास करके जो कुछ कुछ जो विवाद जो होता था गाने में, बबुआ नहीरान टाइप का जो चीज़, इससे कैसे अपने अपने आप को ऊपर निकाल करके लाएंगे और जनता के बीच जा करके बताएंगे कि नहीं नहीं ये बबुआ नहीरान वाले लोग नहीं है, बल्कि ये पवन सिंह विशुद्ध रूप से कलाकार हैं, ये समाज सेवी हैं, क्योंकि इनकी समाज सेवा को मैं जानता हूँ।
हम्म। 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 सही बात। चलिए, वो सब तो बहुत अच्छा बात है, लेकिन आप बताइए साफ सुथरा बात, आप सपोर्ट करिएगा कि नहीं?
हम तो हम आपको बता रहे हैं कि मेरी शुभकामनाएं उनके साथ है, मेरी शुभ शुभकामनाएं उनके,
हम्म। किस टाइप का सपोर्ट?
मेरी देखिए इसके इसके लिए हमको अपने देखिए इसके लिए जो है हमको अपने समाज से बात करना पड़ेगा, क्योंकि संतोष रेणु यादव कौन है, संतोष रेणु यादव क्या है, तो उसका इसका इसका उत्तर यही है कि संतोष रेणु यादव समाज का बनाया हुआ एक छोटा सा पौधा है।
जाइएगा रैली उली में, घूमिएगा एक आध दिन, लाइव आइएगा उनके। हम्म। हम्म। आपके ऊपर मोहर लगा है,
हमको किसी हमको हम आपको बता रहे हैं सपोर्टर हैं, महागठबंधन के हम सपोर्टर हैं, लेकिन कभी भी हम लालू प्रसाद यादव जी के भक्त हैं, तेजस्वी जी के सिपाही हैं, लेकिन कभी भी राजद ने हमें उस लायक नहीं समझा कि हाँ हमें अपनी पार्टी में सदस्यता भी दिला दें, उस लायक तो हमको राजद ने नहीं समझा।
महागठबंधन का आदमी। हम्म। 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 अच्छा। हम्म। अच्छा, आप काम लेकिन किए।
हम बिल्कुल जहां तक मेरी ताकत हो सकती थी मैंने राजद को दिया।
हम्म।
तो अब यहाँ पे जो है हमें हमें किसने बनाया? हमें हमारे समाज ने बनाया, समाज ने बनाया।
जनता ने। हम्म।
हम समाज की उपज हैं, माता पिता ने जन्म दिया, लेकिन पोसा कौन? हमारे समाज ने। आज अगर दो लोग जानते हैं तो समाज के बदौलत जानते हैं। तो हम कुछ भी जब कदम उठाएंगे, खास करके राजनीति में कुछ भी कदम उठाएंगे, किन्हीं को सपोर्ट करना है, किन्हीं का विरोध करना, तो वो समाज से पूछ करके ही हम करेंगे।
हम्म। एक बार आ लेना पड़ेगा।
हाँ, क्योंकि हमारे मालिक समाज है।
हम्म।
हम जैसे आज हम पप्पू यादव जी के समर्थन में पूर्णिया गए थे, पप्पू यादव जी के समर्थन में गए, हमारे समाज के लोग खुश हैं, समाज के लोग खुश हैं, समाज के लोग चाहते थे कि संतोष रेणु पप्पू यादव जी के समर्थन में जाए, हम गए वहां पे, तो जाहिर से कम से कम 500 कॉल आया होगा, 500 से प्लस कॉल आया होगा कि पप्पू यादव जी के समर्थन में क्यों नहीं गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमने फिर समाज की बात मानते हुए गया वहां पे।
हम्म।
अब जो है पवन सिंह जी का जहां तक बात है, तो अगर हमारे समाज के लोग चाहेंगे, पवन सिंह जी अगर हमारे समाज के लोगों का दिल जीत लेंगे, अगर हमारे समाज के लोगों से हमें ये आदेश दिलवा देंगे, तो काहे नहीं जाएंगे?
हम्म। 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 हम्म।
तो जरूर जाएंगे, इस पर विचार करेंगे, क्योंकि हम समाज से बने हैं, समाज ने हमें बनाया और समाज के लिए हम अपना गर्दन भी कटा सकते हैं।
चलिए, सही बात है। हम्म।
बस यही चीज़ है। बाकी मेरी शुभकामनाएं महागठबंधन के जो प्रत्याशी हैं उनके तरफ भी है, पवन जी की तरफ भी है, मेरी शुभकामनाएं दोनों तरफ है।
हम्म।
सबसे अच्छी बात यह है कि मुकाबला बहुत रोमांचक होगा। आप देखिएगा काराकाट लोकसभा का जब रिजल्ट आएगा तो ऐसा नहीं है कि बारह एक बजे आपको रिजल्ट सुन, सुनने को मिल जाएगा।
बहुत सारे लोग, बहुत सारे लोग काराकाट के नाम भी नहीं जानते थे, टीवी पे इतना फेमस हो गया काराकाट पवन सिंह के आने से कि मतलब एक अलग ही मतलब दिख रहा है।
नहीं, हम तो जानते थे ना, हम तो जानते थे ना।
हाँ।
मैं आपको बताता हूँ कि काराकाट का जो रिजल्ट जो होगा, आप इस चीज़ को देख लीजिएगा, काराकाट का रिजल्ट आपको चार बजे से पहले घोषित नहीं होगा, इतना कांटे का मुकाबला वहाँ होगा इस बार।
नहीं होगा। अच्छा, निर्दलीय लड़ना बहुत टफ होती है।
हम्म।
आ, निर्दलीय लगभग लगभग बिहार में तीन चार लोग लड़ रहे हैं, गुंजन सिंह जी, मनीष कश्यप हो गए, पवन सिंह जी। आ, किनका किनका एकदम कांटा बराबरी कराएगा कि ये छक्का मारेगा इसमें?
देखिए, जहाँ तक निर्दलीय में सबसे पहला नाम अगर जो जीतने जा रहे हैं वो पप्पू यादव का नाम आ रहा है, जो पूर्णिया से हैं।
हम्म। हाँ। हम्म।
वो हमें लगता है कि इस लोकसभा चुनाव का पूरे ऑल इंडिया में सबसे बड़े मार्जिन से अगर कोई जीत, हाँ
नहीं, वो तो बहुत मदद करते हैं, बाढ़ में हो गया, गरीबों का मदद करना, हर जगह देखते हैं।
वही हम करें, सबसे बड़े मार्जिन से अगर कोई जीतने जा रहे हैं पूरे देश में तो वो पप्पू यादव नाम है।
हम्म।
आप आज नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, इसको कोई नहीं मिटा सकता, क्योंकि क्योंकि जनता के दिल में उन्होंने जगह बना ली है।
नहीं, उनको जनता मानता है, हमने देखा है वीडियो तमाम जगह बना है, बहुत मदद की,
हाँ, अब दूसरी चीज, दूसरी चीज है क्या कि अब ये जो चाहे गुंजन जी हो गए, गुंजन जी का भी हम देख रहे हैं कैंपेनिंग अच्छा चल रहा है, हाँ बढ़िया चल रहा है।
बहुत बहुत भीड़ लग रहा है, बहुत अच्छा।
गुंजन जी को और मेहनत करना चाहिए।
अच्छा।
ये हम नहीं कह सकते कि चुनाव आप जीतेंगे या हारेंगे, क्योंकि कोई किसी के किस्मत को नहीं जानता है, चुनाव की परिणाम रातों रात बदल जाती है, तो लोगों का जो मूवमेंट होता है वो, तो अगर आप इसमें अच्छा कर जाएंगे तो निसंदेह विधानसभा का चुनाव के लिए आप एक एलिजिबल कैंडिडेट बन जाएंगे, ठीक है।
हम्म।